फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता ही है, रसिया यूक्रेन के युद्ध की वजह से बाजार में भयंकर गिरावट हुई। सिर्फ इंडिया के बाजार में ही नहीं बल्कि सारे के सारे वर्ल्ड के बाजार बहुत ही जबरदस्त तरीके से धराशायी हुए। हमारे बाजार में भी करीब हमें टेन थाउजेंड पॉइंट की बड़ी गिरावट देखने को मिली, लेकिन उसके बाद में बहुत ही शानदार फिर से बाउंस बैक देखने को मिला। बाजार ने जबरदस्त रिकवरी दिखाई। निचले लेवल से यूं कहे तो कम से कम 6000 पॉइंट की हमने शानदार तेजी देखी, और ये भी बहुत कम समय में, और इसी वजह से लोगों ने अपना प्रॉफिट बुक करना शुरू कर दिया है। यहाँ पे आप देखोगे कि कल हमने ऑलरेडी मार्केट के वीडियो में डिस्कस भी किया था कि अब म्यूचुअल फंड और हमारे यहाँ पे बड़े फंड हाउस जो काफ़ी समय से खरीदारी करे थे, अब वो थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करने लगे। लेकिन दूसरी तरफ एफआई बाजार में लौट आए, वो फिर से खरीदारी शुरू कर चुके। तो यहाँ पे हमें बड़ी गिरावट तो नहीं दिख रही है, लेकिन थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग तो दिखेगा ही। ये ऑलरेडी हमने कल भी डिस्कस किया था वीडियो के अंदर कि मामूली आपको प्रॉफिट बुक होती हुई दिखाई देगी, फिर बाजार तेजी से आगे भागेगा। तो ये समय है, इस समय आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए अच्छे क्वालिटी स्टॉक में, क्योंकि आने वाले समय में बहुत ही शानदार तेजी बनने वाली है। एक तरफा बाजार दौड़ेगा, लेकिन ये मौका है खरीदारी का। तो इस समय आपको जिस स्टॉक में दाव लगाना है वो स्टॉक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। बहुत ही शानदार है, लार्ज कैप का स्टॉक और काफ़ी अच्छे वैल्यू पर मिल रहा है, जिसमें निवेश के बारे में सोचना चाहिए। साथ में आपको इस समय आप दाव लगाना चाहिए adani wilmar में। ये अदानी ग्रुप की सबसे ताज़ा कंपनी है जिसने अभी नया नया आईपीओ लाया है। ये कंपनी बहुत मजबूत है और अदानी ग्रुप की सबसे आगे जाने वाली कंपनी साबित होने वाली है। कंपनी का पोर्टफोलियो बहुत मजबूत है और इसमें दाव आपको लगाना चाहिए। तो इस वीडियो के माध्यम से हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और adani wilmar को डिस्कस करेंगे। साथ में दो कंपनियों को और डिस्कस करेंगे। एक कंपनी आपको बोनस देने जा रही है, अगर आपको बोनस में इंटरेस्ट है तो उस वीडियो में जरूर देखें और इसको दाव लगाने की कोशिश करें। अगर आप डिविडेंड के लिए इंटरेस्टेड है तो एक डिविडेंड का वीडियो भी हम डिस्कस करेंगे। यानी कुल मिला के इसमें आपको चार कंपनियों के बारे में जानकारी मिलेगी और इनमें निवेश करना चाहिए, क्या लेवल पे करना चाहिए और कितना प्रॉफिट हो सकता है, क्या टारगेट हो सकता है, वो सारी बातें जानने को मिलेगी। तो वीडियो पूरा स्टार्ट से अंत तक देखें। काफ़ी लोग आधा वीडियो देखते हैं, उसके बाद में कहते हैं कि सर आपने बताया था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, उसमें तो बोनस दिया, दिया ही नहीं, तो आप पूरा वीडियो नहीं देखते इसलिए आपको समझ में नहीं आता है। यहाँ पे बोनस देने वाली कंपनी कोई और है, स्टेट बैंक इंडिया आपको बोनस नहीं देगी, नहीं adani wilmar आपको बोनस देगी, लेकिन डिविडेंड और बोनस देने वाली कंपनी अलग है। तो पूरा वीडियो देके आपको पूरा समझ में आएगा। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स अभी तीन बजे के आसपास का टाइम है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का शेयर अभी फिलहाल 490 पर है, जहां पे 2.28% की गिरावट है। और इस गिरावट के पीछे वजह यह है कि बाजार में प्रॉफिट बुकिंग हो रही है और इस वजह से बाजार में भी काफ़ी चार पाँच सौ पॉइंट की गिरावट है। इसकी परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो 22 मई 2020 को ये मात्र 150 पर था और फिर दो साल में काफ़ी अच्छा स्टॉक दौड़ा। इसने 540 की हाई भी बनाई है और अभी फिलहाल ये ऊपर के लेवल के आसपास ही है, क्योंकि 10 फरवरी को इसकी 2022 में 540 की हाई बनी थी, अभी फिलहाल ये 490 के आसपास है, तो ऊपर के लेवल की तरफ ही है। यहाँ पे गिरावट की संभावना अभी काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है। यहाँ पे जो रिसर्च एनालिस्टों की राय निकल के आ रही है उनके हिसाब से इस समय ये मौका है जब आप रिलायंस इंडस्ट्रीज और एसबीआई में बाय करें। ये दोनों स्टॉक काफ़ी मजबूत है और इस समय ये जो लेवल है यहाँ पे खरीदारी के लिए सलाह दी जा रही है। मैंने ऑलरेडी रिलायंस में भी कल वीडियो बनाया था, मैंने भी कहा है आपको कि आपको रिलायंस में बाय करना चाहिए। इस समय ये मौका है जब आप रिलायंस खरीदें, क्योंकि आने वाली तेज़ी को रिलायंस ही अब लीड करेगी। तो ऐसे में ये निवेश का जो है मौका बनता है और रिसर्च एनालिस्टों की राय भी निकल के आ रही है। फ्रेंड्स, दूसरी तरफ एक बड़ी अपडेट निकल कर आई है एसबीआई से। एसबीआई ने एक श्रीलंका गवर्नमेंट के साथ में एक एग्रीमेंट साइन किया जिसके तहत वो करीब वन बिलियन डॉलर की क्रेडिट फैसिलिटी श्रीलंका को देने वाली है। तो ये आप इसमें खास आपको ध्यान रखना है। और साथ में स्टेट बैंक इंडिया की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अपना जो पुराना एनपीए उसको पूरी तरह से जीरो करना चाहती है, उस एनपीए को खत्म करना चाहती है और इसीलिए वो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को अपना एनपीए देने जा रहे हैं। और वो करीब 820 करोड़ रुपीज़ का जो उनका पुराना लोन है जो एनपीए बन चुका है, यानी वो कंपनियां अब पूरी तरह से डूब चुकी है, वो लोन को नहीं चुका सकती। तो ये जो 820 करोड़ रुपये का जो एनपीए है इसको एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को दे के पूरी तरह से एनपीए फ्री होना चाहती है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो एक बड़ा निर्णय लिया गया जो बहुत ही शानदार है और जिसके दम पे कह सकते हैं कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो निर्णय ले रही है बहुत ही शानदार है। अगर इनके प्रॉफिट को अगर आप देखोगे, बैंक का प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है। अगर दिसंबर 2020 की बात करें हम तो बैंक को 6,258 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट मिला था और मार्च में प्रॉफिट थोड़ा सा कम हुआ, यानी 6,126 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ, लेकिन जून में फिर से शानदार बढ़ोतरी हुई, 7,380 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ और सितंबर आते बैंक का प्रॉफिट बढ़कर 8,890 करोड़ रुपये तक पहुंच गया और दिसंबर 2021 में बैंक का प्रॉफिट 9,555 करोड़ रुपये तक पहुंच गया। तो पिछले दिसंबर में आप देख लो 6,200 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट था, वो इस दिसंबर में बढ़कर 9,500 करोड़ रुपये तक पहुंच गया है। तो कम से कम 50% की वृद्धि हुई है बैंक के प्रॉफिट में, जबकि इस दौरान कोविड का इफेक्ट था। तो आप देख लो कि बैंक बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है और बहुत सारे रिसर्च एनालिस्ट कहते हैं कि इसकी जो रियल वैल्यूएशन बहुत कम बताई जा रही है। एक्चुअल में इसकी फिर से वैल्यूएशन की जाए तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की प्राइस कई गुना बढ़ के आएगी। तो ये ऐसे में यही मौका है जब आप निवेश कर ले और लॉन्ग टर्म के लिए इसको होल्ड कर ले। सिर्फ पाँच साल के लिए आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में निवेश कर लो, मुझे लगता है कि आने वाले पाँच साल में ये 2000 को आराम से टच कर जाएगा। तो बिल्कुल इन्वेस्टमेंट करें, ये मौका है, बहुत ही शानदार स्टॉक है। और डिप में इस समय खरीदारी करनी चाहिए, बाजार में काफ़ी करेक्शन हो चुका है और इस तेजी में फिलहाल सबसे ज़्यादा दौड़ने वाले स्टॉक भी लार्ज कैप के ही है। अब हम चलेंगे adani wilmar की तरफ। adani wilmar आपको खरीदना चाहिए। जब ये आईपीओ आया तभी इसने आईपीओ में कोई लोगों को प्रॉफिट नहीं दिया, लेकिन अभी आईपीओ दौड़ने को तैयार हो चुका है। आने वाले समय ये स्टॉक बहुत तेजी से भागने वाला है। आज के कारोबार की बात करें तो भयंकर गिरावट में भी, यानी 391 की प्राइस है, जहाँ पे 3% की हमें तेजी देखने को मिली है, जबकि बाजार में काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग हो रही है, गिरावट हुई है, उसके बावजूद भी adani wilmar का स्टॉक तेजी से दौड़ रहा है। फ्रेंड्स, इसकी परफॉर्मेंस अगर देखें तो ये स्टॉक जब जिस दिन इसका आईपीओ आया था उस दिन ये 268 की इसने क्लोजिंग दी थी और 230 का इसका आईपीओ था, तो बिल्कुल उस आईपीओ की प्राइस के आसपास ही इसकी क्लोजिंग थी। कुछ ज़्यादा लोगों को प्रॉफिट नहीं मिला, लेकिन उसके बाद में स्टॉक काफ़ी ज़्यादा ये दौड़ा स्टॉक।
और ये करीब इंट्राडे में 400 को भी क्रॉस कर गया था। और इस समय आपको इसमें निवेश करना चाहिए क्योंकि लगभग ये अपने ऊपर के लेवल तक पहुंच चुका है और काफ़ी अच्छा लग रहा है इस लेवल पे, क्योंकि आप देखोगे तो 227 इसका 52 वीक का लो है, 419 इसका 52 वीक हाई है, फिलहाल स्टॉक 391 पर है। तो आप देख लो बिल्कुल नई हाई बनाने को स्टॉक तैयार है। काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। पिछले एक महीने पहले इसका वन करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले भी वन करोड़ बीच का वॉल्यूम होता, लेकिन कल इसका फोर करोड़ बीच का वॉल्यूम होता। कल का मतलब है फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं गुरुवार के दिन की, क्योंकि फ्राइडे के दिन होली की वजह से बाजार बंद था तो फ्राइडे की नहीं हुई थी ट्रेडिंग। गुरुवार के दिन इसका फोर करोड़ का वॉल्यूम होता और आज इसका टू करोड़ का वॉल्यूम आया। और जब भी बाजार अभी शुरू है तो बाद में क्लोजिंग होते होते वॉल्यूम फिर से बढ़ जाएगा, तो काफ़ी अच्छे वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। तो इसमें आपको निवेश के बारे में सोचना चाहिए। इन्होंने जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट पेश किया बहुत ही बेहतरीन है। रेवेन्यू इनका 14.38 थाउजेंड करोड़ बीच निकल कर आया, जहाँ पे 40.56% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़त देखने को मिली। नेट इनकम 211.41 करोड़ रुपीज़ के, जहाँ पे 65.95% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़त देखने को मिली। नेट प्रॉफिट मार्जिन 1.47% है, जहाँ पे 17.6% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़त देखने को मिली। तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट पेश किया है क्वार्टर थ्री का। और सबसे बड़ी बात यह है कि कंपनी जिस सेक्टर में काम कर रही है उसमें प्रचुर संभावना है। कंपनी का जो सबसे बड़ा जो फेमस ब्रांड है वो है फॉर्चून। फॉर्चून के ब्रांड के नाम से इनके हर तरह के आप एडिबल ऑयल तो है ही, लेकिन दूसरे भी हर तरह के प्रोडक्ट बनाती है, दूसरे भी इनके बहुत सारे ब्रांड्स हैं और हर घर में आपको इनके प्रोडक्ट मिल जाएंगे। और इसीलिए कहता हूँ कि ये कंपनी बहुत तेज़ी से ग्रो करेगी और अदानी ग्रुप की ये सबसे आगे दौड़ने वाली कंपनी होगी। और मैं कहता हूँ कि इसको पाँच साल के लिए आप होल्ड कर ले तो ये फोर थाउजेंड को आराम से टच कर सकता है। बहुत ही मजबूत स्टॉक मुझे लग रहा है और ये आपको मालामाल कर सकता है। कम्युनिटी सेंटीमेंट स्टॉक के साथ बना हुआ है। 80% बाय की कॉल है, थर्टीन, थर्टीन परसेंट सेल की कॉल है, सेवन परसेंट होल्ड की कॉल है। इसका मतलब आप देख लो 100 में से 87% लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं। एक बार इसके शॉर्ट टर्म के लिए पिवट लेवल भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर स्टॉक में गिरावट हो जाती है तो 358 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटा तो फिर 336 तक स्टॉक जा सकता है। तीसरा जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो 325 का, लेकिन पॉजिटिव माहौल बनने पे जो टारगेट निकल के आ रहे हैं वो 391 का जो ऑलरेडी ब्रेक हो गया है। सेकंड अब टारगेट जो निकल के आएगा वो 402 का है, तीसरा 423 का। तो बिल्कुल नई हाई बनाने को स्टॉक तैयार है, इसमें इस समय इन्वेस्टमेंट कर ले, ये आपको बहुत ही अच्छा इस समय लेवल पे मिल रहा है। अब हम चलेंगे उस कंपनी की तरफ जो आपको देने जा रही है बोनस। तो फ्रेंड्स मैं बात कर रहा हूँ विपुल ऑर्गेनिक्स लिमिटेड की, स्पेशलिटी केमिकल बनाने वाली कंपनी है और आज इसकी प्राइस 216 पर है, जहाँ पे 0.82% की हमें तेज़ी देखने को मिल रही है। कंपनी आपको बोनस देने जा रही है और काफ़ी अच्छा इसका ट्रैक रिकॉर्ड है। कंपनी बहुत ही मजबूती से आगे बढ़ रही है। कंपनी आपको वन फोर के रेशियो में बोनस देने जा रही है, यानी आपके पास चार शेयर कंपनी होंगे तो एक शेयर आपको बोनस मिलेगा। अनाउंसमेंट डेट थी इसकी अट्ठाईस दो दो हज़ार बाईस और इसकी रिकॉर्ड डेट है नौ चार दो हज़ार बाईस, एक्स डेट है सात चार दो हज़ार बाईस। तो आपको सात तारीख के पहले अकाउंट में यानी आपके demate account में शेयर होने चाहिए, तो बिल्कुल आपको बोनस मिल जाएगा। तो आपको बोनस का इंटरेस्ट है तो इस कंपनी में निवेश करना चाहिए और तेज़ी से इसका कारोबार भी बढ़ रहा है। इसकी परफॉर्मेंस अगर देखें तो 170 की प्राइस थी इसकी चौबीस फरवरी को, उसके बाद देखो कि तेज़ी से स्टॉक भागा है और लगातार भाग, भाग रहा है, जबकि बाजार में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुई उसके बावजूद भी स्टॉक ने अपनी परफॉर्मेंस में कोई कमी नहीं दिखाई, तेज़ी से दौड़ा है गिरावट के माहौल में भी। इसका मतलब स्टॉक बहुत मजबूत है।
फ्रेंड्स, अब हम उस कंपनी को डिस्कस करेंगे जो आपको डिविडेंड देने जा रही है, और डिविडेंड भी छोटा मोटा नहीं, बहुत ही ज़बरदस्त डिविडेंड देने जा रही है, यानी 4900% का बम्पर डिविडेंड, और वो भी दो कैटेगरी में, स्पेशल और फाइनल डिविडेंड। तो दो तरह के डिविडेंड आपको मिलने वाले हैं, और अगर आपको डिविडेंड में इंटरेस्टेड है तो आपको सनोफी इंडिया में निवेश करना चाहिए। स्टॉक बहुत मजबूत है और तेज़ी से आगे जा रहा है, जिसकी प्राइस आज है 7595 पर, जहाँ पर 0.17% की गिरावट देखने को मिली है। अब कंपनी की परफॉर्मेंस अगर देखें तो सोमवार 7 मार्च को ये 7021 तक जाके आया था। अब इसमें काफ़ी अच्छी तेज़ी फिर बनी है। कंपनी की बात करें तो यहाँ पे सनोफी इंडिया आपको 4900% का बम्पर डिविडेंड देने जा रही है, यानी आपको पर शेयर 490 रुपीज़ का डिविडेंड मिलने वाला है। और ये दो कैटेगरी में मिलेगा, एक तरफ आपको स्पेशल डिविडेंड दिया जाएगा और एक फाइनल डिविडेंड है, तो दोनों मिला के आपको टोटल 4900% का बोनस मिलने वाला, बहुत ही शानदार। और इसकी अनाउंसमेंट डेट थी 23/2/2022 और स्पेशल डिविडेंड की थी 24/2/2022। तो इसकी एक्स डेट रखी गई है 12/4/2022। अगले महीने की 12 तारीख के पहले पहले आपको शेयर खरीद लेने हैं तो आपको बिल्कुल डिविडेंड मिलेगा। और ये कंपनी बहुत मजबूत है, निवेश आप कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस समय जब बाजार में गिरावट का दौर जारी है, काफ़ी ज़्यादा करेक्शन हो चुका है, अब तेज़ी बहुत जल्द शुरू होने वाली है। तो ऐसे में आपको लार्ज कैप के ऐसे स्टॉक में दाव लगा लेना चाहिए जो बहुत ही मजबूती के साथ आगे बढ़ रहे हैं। ऐसे को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो निवेश बिल्कुल करना चाहिए। adani wilmar सबसे हटके है, भले ही कंपनी फिलहाल आपको छोटी लगती होगी, लेकिन इसका कारोबार है, उसका पोर्टफोलियो बहुत मजबूत है, आने वाले समय का एक बड़ा मल्टी बैगर है, तो निवेश करें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.